हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं नमक के कुछ चमत्कारी उपाय। नमक के डिब्बे में कौन सी चीज़ रखें जिससे माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से धन बरसाती हैं और इसके और क्या फ़ायदे हो सकते हैं। नमक का जीवन में बहुत उपयोग है। दाल या सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाए तो नुकसान, कम हो जाए तो भी नुकसान। नमक हमारी आयु बढ़ाता है और नमक ही आयु को घटाता भी है। नमक का उपयोग करना बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन हम आपको यहाँ खाद्य पदार्थों में नमक उपयोग हेतु प्रयोग नहीं बताने जा रहे हैं। वैसे तो नमक के ढेरों उपाय हैं, लेकिन हम तो नमक के ऐसे चमत्कारिक उपाय आज आपको बताएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएंगे। वैसे तो नमक कई प्रकार के होते हैं, जैसे सेंधा नमक, समुद्री नमक, काला नमक, सामान्य नमक आदि। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को कुछ लोग राहु का प्रतीक भी मानते हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधित्व होता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यह रोग और शोक का कारण भी बन सकता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के पात्र में रखने से यह बुरा असर नहीं देता है। भोजन पकाते समय कभी भी भोजन को चखे नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और दरिद्रता आती है। नमक कम हो जाएगा तो बाद में डाल दिया जाएगा। भगवान को भोजन नैवेद्य लगाने के बाद ही भोजन को चखें। नमक को सीधे सीधे किसी व्यक्ति के हाथ में मत दीजिए। नमक का पैकेट भी देना हो से बचना चाहिए। ऐसा मानते हैं कि इससे व्यक्ति में संबंध खराब होते हैं। भोजन पकाते समय कभी भी भोजन को चखना नहीं चाहिए, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट होती है और घर में दरिद्रता आ सकती है। सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर पोछा लगाते समय थोड़ा साबुत खड़ा नमक मिला लेना चाहिए। इस उपाय से घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है, वातावरण भी पवित्र होता है। इससे माता लक्ष्मी की प्राप्ति का मार्ग खुलेगा और घर में बरकत बनी रहती है। घर में धन का प्रवाह बनाए रखने के लिए कांच के एक गिलास में लेकर उसमें पानी और नमक घर में नैऋत्य कोने में रख दें। उसके पीछे लाल रंग का एक बल्ब लगा दें। जब भी पानी सूखे उस गिलास को साफ करके दोबारा नमक मिलाकर पानी भर दें। इसके अलावा नमक हर तरह की गंदगी को हटाने वाला रसायन भी है। एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक भरें, इस कटोरी को बाथरूम में रख दें। इस उपाय से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और माह हर माह कटोरी का नमक बदलें। पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। टॉयलेट में कांच के बाउल में क्रिस्टल सॉल्ट भर कर रखें, पंद्रह दिन बाद बदल दें। पहला टॉयलेट के सिंक में डाल दें। अगर किसी कारण टॉयलेट उत्तर पूर्व में हो तो इसके दरवाजे पर ओरिंग लाइन का फोटो पेस्ट कर दें। घर में धन की बरकत के लिए नमक को कांच के पात्र में रखें, उसमें चार पांच लौंग डाल दें। इससे धन की आवक शुरू होने लगेगी और घर में बरकत बनी रहेगी। इसके एक और जहां नमक में सुगंध बनी रहेगी, वहीं इस उपाय से कभी भी धन की कमी आपको नहीं होगी।
इसके अलावा सोते समय अपना सिरहाना पूर्व की ओर रखें। अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रखें, इससे आपकी सेहत ठीक रहेगी। रोग से बचने के लिए साधारण नमक का कम उपयोग करना चाहिए। उसकी जगह सेंधा नमक या काले नमक का उपयोग आप भोजन के दौरान कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।